नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। वहीं Bihar में भी मामले बेकाबू होते जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ़ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार Bihar में कुल चार हज़ार सात सौ छियासी नए मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या दो लाख पंचानवे हज़ार एक सौ इकहत्तर पर पहुँच चुकी है। वहीं सबसे ज़्यादा प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो पटना में एक हज़ार चार सौ तिरासी मामले सामने आए हैं और साथ ही गया में तीन सौ चौंतीस, वहीं भागलपुर में भी तीन सौ चौंतीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले 24 घंटे में ठीक हुए मरीजों की संख्या की बात करें तो कुल एक हज़ार एक सौ नवासी मरीज़ ठीक हुए हैं और अब ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ पंचानवे तक पहुँच गई है। इसके साथ ही Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या की बात करें तो यह तेईस हज़ार सात सौ चौबीस तक पहुँच गई है। और वहीं अब हम जिलेवार कोरोना प्रभावितों की संख्या की बात करें तो अररिया में तैंतीस, अरवल में अड़तालीस, औरंगाबाद में एक सौ बाईस, बांका में बत्तीस, बेगूसराय में एक सौ पाँच, भागलपुर में तीन सौ चौंतीस, भोजपुर में एक सौ छियासठ, बक्सर में संतानवे, दरभंगा में चौबीस, गया में तीन सौ चौंतीस, गोपालगंज में एक सौ पाँच, ईस्ट चंपारण में बयानवे, जमुई में इक्कीस, जहानाबाद में एक सौ अट्ठाईस, कैमूर में बीस, कटिहार में एक सौ सात, खगड़िया में छब्बीस, किशनगंज में बत्तीस, लखीसराय में चौवालीस, मधेपुरा में सैंतालीस, मधुबनी में सैंतालीस, मुंगेर में संतानवे, मुजफ्फरपुर में दो सौ बयालीस, नालंदा में उनतीस, नवादा में चौवालीस, पटना में एक हज़ार चार सौ तिरासी, पूर्णिया में अंठानवे, रोहतास में उनहत्तर, सहरसा में एक सौ तीन, समस्तीपुर में एक सौ बारह, सारण में एक सौ सत्रह, शेखपुरा में चालीस, शिवहर में सत्रह, सीतामढ़ी में साठ, सिवान में अठासी, सुपौल में सैंतालीस, वैशाली में संतावन, वेस्ट चंपारण में संतानवे मामलों की पुष्टि हुई। इसके साथ ही बाकी सोलह संक्रमित ऐसे हैं जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनका सैंपल Bihar के ही अलग अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। कोरोना के मामलों में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, सतर्क रहने की सख्त जरूरत है। ध्यान रहे, वैक्सीन के साथ साथ सतर्क रहने के भी सख्त जरूरत है, इसलिए मास्क जरूर पहने और दो गज की दूरी का भी पालन जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।